Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक लेडीज़ कार्डिगन का पैटर्न। कार्डिगन कैसे बनी है इसका फुल ट्यूटोरियल तो मैं नहीं दे सकती, लेकिन दो वीडियो मैंने अपलोड कर लिए हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये कितनी इसकी लंबाई है, किस कितने इसमें फंदे दिए हुए हैं और मेजरमेंट क्या है इसका, ठीक है। तो आप दोनों ही वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद आप ये पैटर्न सीखेगा। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका एक नोटिफिकेशन आता है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑल में प्रेस की होगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि हमने कौन सी वीडियो बनाई है, कौन सा प्रोजेक्ट हमने तैयार किया है, ठीक है। इससे आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए पैटर्न बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए पैटर्न शुरू करते हैं। पैटर्न के लिए मैंने यहाँ पे 22 फंदे लिए हैं। एक पैटर्न 21 फंदों में आता है, ठीक है। यहाँ से हम जब लास्ट में पैटर्न देंगे तो ये जो लास्ट वाला फंदा होगा, ये फर्स्ट वाला फंदा वही होगा, ठीक है। इसलिए पैटर्न रिपीट होता जाएगा। जैसे मैं इस पैटर्न को बनाऊंगी वैसे ही आप आगे को पैटर्न बनाते जाएंगे। तो एक्स्ट्रा जो भी है आपके 21-21 के मल्टीपल में आप फंदे ले लीजिए, बाकी एक्स्ट्रा जो है वो उनको किनारे पे ले लीजिए। जैसे 21-21 के आपके छः पैटर्न आ रहे हैं और आपके चार या छः फंदे बच गए, तो आप शुरू में अगर चार फंदे बचे हैं तो शुरू में दो एक्स्ट्रा ले लेंगे, दो फंदों को सिंपल बना लेंगे, लास्ट में भी दो फंदों को सिंपल बना लेंगे तो वो बढ़ जाएंगे। अगर छः फंदे आपके एक्स्ट्रा हैं तो आपको क्या करना है, तीन फंदे यहाँ एक्स्ट्रा कर लेने हैं, तीन फंदे यहाँ, मतलब तीन फंदे लास्ट और शुरू में सिंपल बना लेने हैं, ठीक है। और इक्कीस इक्कीस के मल्टीपल में आप फंदे ले लीजिएगा। तो यहाँ से शुरू करते हैं। फंदा पहला फंदे से ही मैं शुरू करूँगी पैटर्न को। पहला फंदा हम ऐसे ले लेंगे, धागा आगे करेंगे, पहले ही फंदे में हम जाली देंगे। इसी इसी फंदे से हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है। और ये जो फंदा है ना पैटर्न का, ये लास्ट फंदा और ये फंदा एक ही है, ठीक है। यहाँ से हम दोबारा पैटर्न, इसी पैटर्न को यहाँ से फिर से शुरू करेंगे। धागा आगे करेंगे, एक बना लेंगे फंदे को, ठीक है। एक फंदा सिंपल बना लिया, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, चार फंदे सिंपल बना लिए। अब क्या करना है, इस वाले फंदे को, पांचवें फंदे को इस तरह से पलट लेना है। ये और ये वाला फंदा को हम दो का एक करेंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे। अब बीच में हमारे आठ फंदे उल्टे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, ठीक है। धागे को पीछे करेंगे, पहला फंदा और दूसरा फंदा दोनों को इस तरह से ले लेंगे। इस साइड वाले में हम फंदे को पलटेंगे नहीं, इस ऐसे ही ले लेंगे। दो का एक कर लिया, ठीक है। इसके बाद चार फंदे और बना लेंगे, एक सीधे बनाएंगे उनको, ठीक है, दो, तीन और ये चार।
चार फंदे बनाने के बाद धागा आगे करेंगे और इस तरह से जाली के साथ एक फंदा बनाएँगे। इसके बाद हम धागा आगे करेंगे और यहाँ से हमने जो पैटर्न शुरू किया था, ये देखिए, धागा आगे करने के बाद एक, दो, तीन, चार बनाए थे। इसी तरह से हम आगे को धागा आगे करेंगे और एक, दो, तीन, चार जाली देते हुए चार फंदे बनाएँगे, फिर दो का एक करेंगे। तो ये पैटर्न रिपीट होता जाएगा। आगे आपको समझ में? तो ऐसे ही पैटर्न रिपीट करते रहेंगे। बैक साइड में आ जाएँगे। बैक साइड में देख लीजिए, पहला फंदा और दूसरा फंदा, ठीक है? दो फंदे हो गए, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात सात फंदे हो गए, ठीक है? और जो फंदे हमने उल्टे बनाए थे, आठ फंदे, वो फंदे हमारे बैक साइड में सीधे बन जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ, ठीक है? सिर्फ यही फंदे हमारे सीधे बनेंगे, बाकी सारे फंदे हमारे उल्टे बनने वाले। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आगे के छः फंदे और सात, छः फंदे और उल्टे आएँगे, फिर आठ फंदे सीधे आएँगे, ठीक है? आगे का पैटर्न यहीं से रिपीट होता जाएगा। रिपीट पैटर्न करते जाइएगा आप। एक पैटर्न ही बताऊंगी मैं, दो पैटर्न में काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, वीडियो भी लंबी हो जाती है और ये पैटर्न काफ़ी लंबा है, बड़ा है, ठीक है? अब क्या करेंगे, पहला फंदा और दूसरा फंदा, दोनों फंदे ले लिए, धागे को आगे करेंगे, एक जाली और दे देंगे इस तरह से। एक बना लिया, दो बना लिया, तीन और ये चार। चार फंदे बनाने के बाद इस फंदे को इस तरह से पलट लेंगे, इसको और इसके साथ उल्टे को दो का एक कर लेंगे, ठीक है। धागा आगे करेंगे। पहले हमने आठ उल्टे बनाए थे, अब हम छः उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। यहाँ पे एक उल्टा और एक सीधा है ना, धागा पीछे करेंगे, सीधे वाले को और उल्टे वाले को लेंगे, दो का एक कर लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, एक जाली के साथ एक फंदा और दो फंदा। फिर यहीं से रिपीट करेंगे वापस, एक फंदा ले करके यहाँ पे हम तीसरा फंदा बनाएंगे, फिर धागा आगे करके चार फंदे सीधे बनाएंगे, दो का एक करेंगे, इसी को रिपीट करते हुए जाएंगे। एक उल्टी साइड में आपको पता चल गया होगा, जो फंदे हमारे उल्टे बन रहे हैं उल्टी साइड में हमारे वो सीधे बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितने फंदे हमने बनाए थे उल्टे, छः फंदे, तो उन्हीं छः फंदों को हम सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है। बाकी हमारे जो फंदे वो उल्टे आएंगे। तो जैसा मैं ये पैटर्न बना रही हूँ सेम आपको रिपीट आगे को बनाते जाना है।
तो यहाँ पे दो जालियाँ हो गई, ठीक है। ये देखिए, पहला फंदा, दूसरा फंदा और तीसरा फंदा। अब यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए। तीन फंदों के बाद धागा आगे करेंगे और चार फंदे बनाएंगे सीधे, एक दो तीन चार, ठीक है। यहाँ पे जो लास्ट सीधा है उसको हम पलट लेंगे ऐसे और एक सीधा और एक उल्टे को दो का एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक दो तीन चार। पहले आठ थे, फिर छः थे, अब चार फंदे हो गए। एक उल्टा और एक सीधा रह गया, सीधे से और उल्टे को ले करके ऐसे दो का एक करेंगे और चार फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार। फिर धागा आगे करके जाली देते हुए हम एक दो तीन, आगे को भी इन्हीं को बनाएंगे, ठीक है। ये और ये जुड़ेगा। बैक साइड में हमारा वही आएगा। अब हमारे पिछली बार चार फंदे रह गए थे उल्टे, जिनको हम सीधे बनाएंगे, बाकी फंदों को हम उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे रह गए, धागा आगे करेंगे और सारे फंदे हम उल्टे बना लेंगे। ठीक है, ये देखिए बैक साइड में इस तरह से आएगा और फ्रंट साइड में हमारा ये पैटर्न आने वाला है। ये देखिए धागा आगे, अब चार फंदे सीधे बना लिए, धागा आगे करेंगे, पहला फंदा बनाएंगे, दूसरा, तीसरा और चौथा। सेम करना है हमको, सेम तरीके से बनाना है, बस यहाँ पे फंदे हमारे घटते जाएंगे क्योंकि जाली बन रही है, जाली से हमारे फंदे बढ़ रहे हैं तो घटाना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लास्ट वाले फंदे को पलट लेंगे, एक उल्टा और एक सीधा, दोनों को दो का एक करेंगे, धागा आगे करेंगे। अब रह गए हमारे सिर्फ दो फंदे, धागा पीछे करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा रह गया है यहाँ पे, सीधे को हम उल्टे के साथ इस तरह से दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक करने के बाद हम एक दो तीन और ये चार, चार फंदे सिंपल बनाएंगे, धागा आगे करेंगे और ये एक दो तीन, आगे को यहाँ पे चार पाँच छः सात ऐसे फंदे बनाते रहेंगे, ठीक है। देखिए ये हो गया। बैक रो बना लेते हैं।
बैक रो में अब हमारे सिर्फ दो ही फंदे रह गए हैं जिनको हम सीधा बनाएंगे, बाकी सारे फंदों को हम उल्टा बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, सारे फंदे उल्टे। बार बार बता रही हूँ मैं आपको, ये मैंने सिर्फ एक पैटर्न ही बताया आपको। रिपीट पैटर्न आपका क्या होगा, यहाँ ऐसे यहाँ से शुरू करेंगे ये बनाते हुए वापस फिर इसी को हम बनाएंगे। तो एक पैटर्न, दो पैटर्न, तीन पैटर्न आता रहेगा, ठीक है। अब कितने फंदे हो गए हमारे पास, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हो गए। धागा आगे करेंगे, चार फंदे बनाएंगे सिंपल, एक, दो, तीन और एक चार। और यहाँ पे हम लास्ट हमारा उल्टा रह गया है दो, एक इसके साथ जुड़ जाएगा और एक इसके साथ जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। चार हो गए, धागा आगे करेंगे और सारे फंदे सीधे कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए अब हम बैक रो बना लेते हैं पूरी उल्टी उल्टी। ये वाली रो हमारी पूरी उल्टी आएगी। तो चलिए बना लेते हैं बैक रो। तो देखिए यहाँ पे हमारा पैटर्न कंप्लीट हो चुका है, एक पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। अब हम दूसरा पैटर्न बनाएंगे सेम तरीके से। पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, धागा आगे करके एक जाली ले लेंगे इस तरह से, ठीक है। और साथ में बनाएंगे पहला फंदा इसको गिनेंगे, दूसरा, तीसरा और ये चौथा। कितने फंदे हो गए, एक, दो, तीन, चार। और पांचवें फंदे को इस तरह से पलट लेंगे और दो का एक कर लेंगे, ठीक है। धागा आगे करेंगे, आठ फंदे उल्टे बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा पीछे करेंगे इस वाले फंदे को और इस वाले फंदे को हम दो का एक कर लेंगे और चार फंदे बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बनाने के बाद धागा आगे करेंगे और एक फंदे को बना लेंगे। अब आगे को हमको वही करना है, धागा आगे करना है जैसे हमने शुरू में यहाँ पे किया था। एक फंदा बनाने के बाद जो हमने एक फंदा बनाया है वो फंदा हमारा ये वाला है, ठीक है। इसके बनाने के बाद जो हमने बनाया आगे को वही आपको बनाना है। धागा आगे करके एक, दो, तीन, चार, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ उल्टे, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, फिर एक धागा आगे करके एक जाली, फिर धागा आगे करके चार फंदे, फिर दो का एक, ऐसे बनाते जाना है, ठीक है। तो ये हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। तो जो बनाते रहते हैं उनके समझ में तो आ गया होगा, जो बिगनर्स हैं थोड़ा सा उनके समझ में कम आया होगा। तो अगर थोड़े से ज़्यादा कमेंट आते हैं कि पैटर्न फिर से बताइए तो मैं थोड़ा सा बड़ा पैटर्न लेके आऊँगी, बाकी नहीं तो इतना पैटर्न काफ़ी है। अगर आपको बनाना आता है, knitting करना आता है तो इतने पैटर्न से ही आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो कैसी लगी ये वीडियो आप ज़रूर बताइएगा, पैटर्न कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह की स्वेटरें अगर आपको बनानी है, कार्डिगन अगर बनानी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ठीक है। ये पैटर्न की वीडियो अपलोड होगी तब जाके तीनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आपको पूरी स्वेटर की डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको नई वीडियो नए पैटर्न के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।